नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका। और पिछले बार जो वीडियो था अपना जो डायबिटिक के ऊपर था, बहुत शानदार आप लोगों का रिस्पांस मिला। इसी कड़ी में हम लोग आगे बढ़ें तो आज जिस टॉपिक के ऊपर आज अपनी चर्चा रहेगी तो वो हार्ट के ऊपर रहेगी। Heart attack क्या होता है, Cholesterol क्या होता है, क्यों हम अपने हार्ट को संभाल के रखना बहुत ज़रूरी है, तो इन सारी चीज़ों को अपन आज समझने की कोशिश करेंगे। तो बहुत शानदार वीडियो होने वाला है दोस्तों, अंत तक बने रहिए। बहुत सारी टिप्स आप लोगों को मिलेंगी आज इसमें, और साधारण रूप से अपन बिल्कुल चर्चा करेंगे, बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो अगर हम यहाँ समझें, हमारा जो शरीर है, उस शरीर को हमें चलाने के लिए आपको मालूम है क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। अपने को खाना खाना होता है, अपने को वायु की ज़रूरत होती है, हवा की ज़रूरत होती है, और जो तीसरी चीज़ की जो ज़रूरत होती है वो पानी की ज़रूरत होती है। तो ये तीनों चीज़ों की अपने शरीर में आवश्यकता होती है। तो ये जो चीज़ें हैं ये हमारे शरीर में जाने के बाद में हमारे जो हर अंग को, हमारे हर ऑर्गन्स को ऑक्सीजन चाहिए होती है, कुछ न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं और वाटर की ज़रूरत होती है। तो ये हर अंग को चाहिए होते हैं। और आज अपन जिस अंग की बात करने जा रहे हैं, यानी हार्ट की जो बात करने जा रहे हैं, हार्ट एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है। और अपने को अच्छे से मालूम है दोस्तों, ये 24 आवर्स अपना काम लगातार करता रहता है। और कुदरत ने इस ऑर्गन को इस तरीके से बनाया है कि 150 से 200 साल तक ये फंक्शन कर सकता है। लेकिन आज जो हमारा लाइफस्टाइल हो गया है, आज जो हमारे साथ में जो चीज़ें हो रही हैं, उस कारण से इसकी जो हेल्थ है इसके ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ रहा है। ये हम लोग अच्छे से जानते हैं। तो इसको पहले इसके फंक्शन को हम थोड़ा सा समझें कि ये करता क्या है। तो हार्ट का सब जानते हैं अच्छे से, एक ही फंक्शन होता है, पंपिंग करने का काम होता है, ब्लड को पंप करता है, और उस पंप करने के माध्यम से जो पूरा ब्लड है वो हर ऑर्गन्स तक सप्लाई होता है। तो उसमें हार्ट का योगदान होता है। तो दोस्तों ये जो हार्ट है ये अपना कैसे स्वस्थ बना रहे, इस चीज को अपने को समझना बहुत जरूरी है। अब एक काम अपने को ये करना है कि ये जो हार्ट है अपना, इसको अपने आप को भी स्वस्थ रखना है और इसकी जो कैपेसिटी है, यानी कि जो पंप करने की कैपेसिटी है, वो भी बरकरार बनी रहे। तो उसके लिए क्या-क्या चीजें हमें ध्यान में रखनी है, तो उसको अपन समझते हैं। कुछ अगर अपन बात करें अपनी लाइफस्टाइल की, अगर हम बात करें कि कौन से वो कारण हैं जो हार्ट की हेल्थ को अफेक्ट करते हैं, तो दोस्तों जो हम ज़्यादातर देखें आज जो स्मोकिंग, लोग जो स्मोकिंग करते हैं उसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है हार्ट की हेल्थ के ऊपर। ना केवल हार्ट की हेल्थ के ऊपर, मैं तो कहूँगा उसका पूरी बॉडी पे प्रभाव पड़ता है, लेकिन हार्ट पे भी उसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है।
दूसरा, अगर हम देखें जो अपनी लाइफस्टाइल हो गई है, सिटिंग का काम ज़्यादा होता है, हम अपनी बॉडी को इतनी एक्सरसाइज नहीं देते हैं, हम अपने हार्ट को इस तरह से उस लेवल में नहीं लेके आते हैं कि जब उसको ज़्यादा पंपिंग करनी पड़े और उसके बाद में फिर वही चीज़ें उसको थोड़ा रिलैक्स भी कराना पड़ता है। तो वो चीज़ कब होती है? वो होती है जब हम अपनी एक एक्सरसाइज करते हैं, यानी कि आप रनिंग करते हैं या कुछ भी इस तरह के काम करते हैं जहाँ पे आपकी हार्ट बीट फास्ट हो जाती है और उसके बाद में अपन वापस रिलैक्स करते हैं, तो वो हार्ट को एक तरह से एक्सरसाइज देने का काम होता है। उसके बाद अगर देखें कौन सी चीज़ इफेक्ट करती है, तो आज जो कुछ लाइफस्टाइल डिजीजेज हो रही हैं, जिसमें अपन ने जो अभी थोड़ी चर्चा की थी, शुगर की बात की थी, जो डायबिटिक की बात की थी, डायबिटिक का भी जो डायबिटिक होते हैं लोग, उनका भी उनकी हार्ट की हेल्थ के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। इसी तरह से अगर हम देखें जो बीपी है, जो ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर अगर जिन लोगों का हाई रहता है उसका हार्ट की हेल्थ के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। और अगर हम बात करें जो आज फास्ट फूड हो रहे हैं, जो हमारी इस तरह के जो हम फूड ले रहे हैं, उसका भी बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि किस तरह का हम तेल यूज़ कर रहे हैं। इसी वीडियो में अपन आगे और भी समझेंगे कि कौन सा अच्छा तेल रहता है और क्यों अच्छा रहता है, वो सारी चीज़ें अपन समझ सकते हैं। और आ, आ, मैं ये भी कह सकता हूँ कि आज अपने इस चैनल के ऊपर बहुत शानदार वीडियोस अपने पास में रखे हुए हैं, तो ऑयल के ऊपर भी बहुत शानदार वीडियो बना हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आप जाके वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। तो ऑयल का और अपने फूड का भी बहुत बड़ा इफेक्ट अपने हार्ट के ऊपर पड़ता है। ये हैं जो सारे कारण हैं जो हमारी हार्ट को अफेक्ट करते हैं। अब हम थोड़ा सा इस हार्ट को और इसके फंक्शन को थोड़ा सा अगर हम समझें, बिल्कुल एक उस तरह की लैंग्वेज में हम नहीं जाएंगे, हम सिर्फ वो समझेंगे कि वो किस तरह से अपने शरीर में काम होता है, एक आम इंसान इसको आसानी से कैसे समझ सकता है। जिस तरह से मैंने बात की पहले कि हमारे जो शरीर को क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, अब हमारे जो शरीर के इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनको ये सारी चीज़ें जो उपलब्ध कराया जाता है, यानी कि ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन और वाटर की उपलब्धता कहाँ से होती है, ये हमारे ब्लड से होती है। यानी जब हमारा ब्लड फ्लो करता है और वो ब्लड हमारे सब ऑर्गन्स तक जाता है तो वहां से उस ऑर्गन की पूर्ति होती है, उसको जो जो चीज़ें चाहिए ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन और वाटर की पूर्ति उस ब्लड से होती है। यानी ब्लड का सही तरीके से हर ऑर्गन तक पहुंचना बहुत जरूरी है। अब हार्ट क्या करता है? पंपिंग का काम करता है, और जिस तरह से पंप अगर काम नहीं करेगा तो ब्लड वहां तक दूसरे ऑर्गन्स तक नहीं पहुंचेगा।
अब हार्ट को जो पंप करने के लिए उसकी अपनी इंटरनल हेल्थ भी जरूरी है, यानी कि हार्ट की जो मांसपेशियां हैं वो उसकी मजबूत रहनी चाहिए। अब मांसपेशियों का अगर अपन और बारीकी से समझें तो फिर हमें प्रोटीन का भी महत्व होता है, ठीक है, तो वो भी अपने को शरीर में सफिशिएंट मात्रा में होना चाहिए। इसके अलावा अब हम जो खास बात करने जा रहे हैं कि जो हार्ट है वो जो पंप करता है तो धमनियों के माध्यम से, यानी कि धमनियां यानी कहें आर्टरीज जो होती हैं वो ब्लड को लेके जाती हैं। अब ये जो ब्लड हार्ट से निकल के जो ऑर्गन्स तक पहुंचता है, आप देखेंगे कि बहुत तेजी से पंपिंग होती है और उसका एक प्रेशर बनता है। तो जो बीपी की अगर बात करें, अगर बीपी को भी अगर हम जनरल भाषा में बताएं कि जो हार्ट जब पंप करता है तो ब्लड का जो प्रेशर है वो आर्टरीज पे यानी धमनियों की जो वॉल्स है उसके ऊपर कितना पड़ता है उसी को मेजर किया जाता है। अब ये जो ब्लड प्रेशर है ये एक निर्धारित मात्रा है, उसमें रहना बहुत जरूरी है। अब ये जब जरूरत से ज्यादा होता है तो उसका इफेक्ट कहां पे पड़ता है? उसका इफेक्ट पड़ता है हार्ट को प्रेशर ज्यादा देना पड़ता है। अब ये बीपी क्यों बढ़ता है, इसको भी यहां पे अपनी हार्ट की हेल्थ में अपन उस चीज को समझेंगे कि जो आर्टरीज हैं यानी धमनियां हैं उसके अंदर Blockage हो जाते हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं जो वहां पे जमा हो जाती हैं जिसको हम कहते हैं प्लेग। प्लेग कुछ नहीं है दोस्तों, इन शब्दों पे मत जाओ आप। प्लेग को अगर मैं आपको आसानी से समझाऊं, जैसे हमारे दांत होते हैं, दांतों के ऊपर जो पीला पीलापन आ जाता है या कुछ चीजें होती हैं जो दांतों को खराब करती हैं, वो चीजें जो डिपॉजिट हो जाती हैं, इसी तरह की चीजें जब आर्टरीज में यानी धमनियों में कुछ डिपॉजिट होने लगती हैं तो वो प्लेग बनता है। अब ये जब प्लेग बनता है तो इस प्लेग के कारण क्या होता है कि जो उनकी मोटाई है वो कम हो जाती है और वो कम होने के कारण से ब्लड ज्यादा जाए उसके लिए हार्ट को ज्यादा पंप करना पड़ता है, प्रेशर ज्यादा देना पड़ता है, जिसके कारण वॉल्स के ऊपर प्रेशर ज्यादा पड़ता है। और उसका नतीजा क्या होता है दोस्तों, अगर बहुत ज्यादा हो जाता है तो वो धमनियां में आप देखो कि वो चीज है थोड़ी सी ब्लड क्लॉट होने लग जाता है। ब्लड क्लॉट होने से भी बहुत सारी चीजें होती हैं, आगे से आगे एक दूसरे के साथ में चीजें बहुत जुड़ी हुई हैं, हम बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन बीपी के कारण, ब्लड प्रेशर बढ़ने के कारण हार्ट के ऊपर फोर्स ज्यादा, हार्ट को ज्यादा काम करना पड़ता है, इस कारण से उसकी हार्ट की हेल्थ के ऊपर भी उसका असर पड़ता है। तो एक कारण अपने को जो समझ में आया कि बीपी के कारण यानी कि आर्टरीज के अंदर जो प्रेशर बढ़ता है ब्लड का, उसके कारण हार्ट की हेल्थ पे उसका इफेक्ट पड़ता है। और वो चीज कैसे बढ़ती है, वो प्लेग जो बढ़ने का कारण है वो है Cholesterol, जी हाँ दोस्तों, Cholesterol पे हम आएंगे। ये Cholesterol क्या चीज़ है और क्यों उसको संभाल के रखना है। और ये Cholesterol भी दो तरीके का होता है, बैड Cholesterol होता है, गुड Cholesterol होता है, उसको भी अपन समझेंगे। लेकिन अभी हमने जो चीज़ समझी, ये जो प्लेग है, प्लेग के माध्यम से Cholesterol इकट्ठा होता है और वहाँ पे धमनियों को वो ब्लॉक करता है और जिसके कारण हार्ट की हेल्थ के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। अब दूसरा दोस्तों हार्ट का होता है, जो हार्ट की हेल्थ है, यानी हार्ट की जो मसल्स है, यानी हार्ट को खुद को भी ब्लड की जरूरत पड़ती है, उस वो दूसरों को भी ब्लड सप्लाई करता है, लेकिन उसकी हेल्थ के लिए उसको खुद को भी ब्लड की जरूरत पड़ती है। अब ये जो ब्लड है ये उसका सही तरीके से अगर फ्लो हो, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसकी भी जो अपने अंदर की जो धमनियां हैं, जो उसकी वेन्स होती हैं, उन उनका भी स्वस्थ रहना बहुत जरूरी है। तो जब अगर उनमें Blockage हो जाता है तो बाईपास सर्जरी करनी पड़ती है, ऐसी ऐसी नौबतें आती हैं। यानी कि अब जो मोटी चीज जो निकल के आती है, अपन ने बहुत सारी चीजों पे चर्चाएं की, हम उन सारी चीजों को अगर अपन सही करते हैं, यानी कि हमने एक बात कही कि अगर हम स्मोकिंग से अपना दूरी बनाते हैं तो हम अपने हार्ट को अच्छा रख सकते हैं। दूसरा हमने बात की कि अगर हम कुछ फास्ट फूड से दूरी बनाते हैं, कुछ अच्छे फ्रूट्स लेते हैं, कुछ ओमेगा का अपना इंटेक हो, यानी कुछ न्यूट्रिशन के ऊपर अपन जाएं, कुछ प्रोटीन्स का इंटेक अपन ज़्यादा करें, इन सारी चीज़ों को अगर अपन ने ध्यान दिया तो हम अपनी हार्ट की हेल्थ को सही रख सकते हैं। दूसरा हमने बात की एक्सरसाइज के लिए कि हम आ, कुछ इस तरह की एक्सरसाइजेस करें जिससे हमारे हार्ट ज़्यादा धड़के, यानी हमारी हार्ट बीट तेज हो। जब हम रनिंग करते हैं, फास्ट रनिंग करते हैं, उस तरह की एक्सरसाइज। मैं यह नहीं कहता कि एक ही दिन में अपने को बहुत ज़्यादा करना है, अपने को कंटिन्यूअस अपने दिन के रूटीन में इस तरह की शेड्यूल डालना है कि हम लगातार कुछ आधे घंटे या कुछ एक घंटा अपना कुछ टाइम इस तरह के उस पर स्पेंड करें, यानी हम एक्सरसाइज करें। अगर जब हम एक्सरसाइज करेंगे तो अपनी हार्ट को हम सही रख सकते हैं। और अब जो हम बात कर रहे हैं कि कुछ फूड की बात कर रहे हैं, किस तरह का तेल हम इस्तेमाल करें। दोस्तों आज हिंदुस्तान अगर हार्ट की कहें तो राजधानी बन रहा है, Heart attack बहुत ज्यादा हो रहे हैं, उसमें सबसे बड़ा जो रोल कोई अदा कर रहा है तो वो पाम ऑयल अदा कर रहा है। दोस्तों ये पाम ऑयल बहुत सस्ता तेल है जो विदेशों से आता है और हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा आज इसका कंजप्शन हो रहा है। ये आता तो था साबुन बनाने के हिसाब से आता था, लेकिन आज इसको हर तेल में मिला के बेचा जा रहा है और ये अवेयरनेस नहीं होने के कारण हमारा जो हेल्थ है, heart health बहुत प्रभावित हो रही है।
तो दोस्तों हमें सबसे पहले इस ऑयल को समझना चाहिए, बेस्ट ऑयल कौन सा हो सकता है। तो जैसा मैंने अभी बात की थी कि डिस्क्रिप्शन में जाके अपन अगर देखें जो Cholesterol है उसको सबसे ज़्यादा इफेक्ट कौन सा करता है, तो उस ऑयल की अगर अपन बात करें तो सबसे बेस्ट जो ऑयल है वो अपना राइस ब्रान ऑयल होता है। क्यों होता है? उसके अंदर एक तत्व होता है जिसको हम ओरिजिनॉल कहते हैं, और ये ओरिजिनॉल जो है वो शरीर में जाके क्या करता है, तो दोस्तों मैं बिल्कुल आपको एक साधारण रूप में बताऊं कि जिसको भी Heart Attack आता है, डॉक्टर के पास लेके जाने के बाद में उसको सबसे पहले जो इंजेक्शन दिया जाता है वो ओरिजिनॉल का इंजेक्शन लगाया जाता है। डायरेक्टली ब्लड के अंदर ओरिजिनॉल को इंसर्ट किया जाता है और जैसे ही ब्लड के अंदर ओरिजिनॉल जाता है वो हमारे ब्लड को पतला करने का काम करता है, और जैसे ही ब्लड पतला होता है हमारे जो Blockage हैं, जो ब्लड फ्लो नहीं कर रहा था वो ब्लड फ्लो करने लग जाता है और हम Heart Attack जैसी सिचुएशन से बाहर आ जाते हैं। तो दोस्तों जो ओरिजिनॉल है वो दवाइयों के रूप में भी हमें मिलता है, लेकिन यहां में नेचुरल रूप से अगर हम लेना चाहते हैं तो केवल और केवल एकमात्र तेल है जो जरा राइस ब्रान तेल है, उसी में ओरिजिनॉल मिलता है। और ओरिजिनॉल की जो प्योर फॉर्म है वो Gamma Oryzanol के रूप में हमारे पास में है, और Gamma Oryzanol एक वंडर न्यूट्रिएंट्स की तरह हमारे सामने आया है। और दोस्तों Gamma Oryzanol के ऊपर भी बहुत शानदार वीडियो आप बना हुआ है, ये Gamma Oryzanol क्या है और कैसे लेना होता है, ये सब चीज़ आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पे आपको लिंक मिल जाएंगे, वहां से भी आप पता कर सकते हैं। तो मेन चीज़ जो समझ में हमें आई कि ये जो Cholesterol, ये है हमारा सबसे बड़ा दुश्मन। और इस Cholesterol को भी हम दुश्मन नहीं कहेंगे क्योंकि Cholesterol भी गुड और बैड Cholesterol होता है। तो थोड़ी सी चर्चा अपन इस गुड और बैड Cholesterol की कर लें। तो दोस्तों इसको गुड और बैड को अगर हम डिस्क्राइब करें तो अगर डॉक्टरी लैंग्वेज में बात करें तो एक एलडीएल और एक एचडीएल होता है। लो प्रो, लो प्रोफाइल जो ये लिपोप्रोटीन जो होता है, लो डेंसिटी, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन होता है, एलडीएल कहते हैं, और हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन होता है। इन वर्ड्स में या इनमें अपने को नहीं जाना, कुल मिला के बात है Cholesterol दो किस्म का होता है, एक अच्छा और एक बुरा। अब दोस्तों हम सबसे बड़ी चीज बात करेंगे, अच्छा जो Cholesterol है वो अपने को मिल रहा है, हमने राइस ब्रान तेल की बात की, लेकिन अब मैं आपका जो फोकस है वहां पे लेके जाना चाहता हूं। सबसे ज्यादा जो कल्प्रिट है वो है हमारा जो बैड Cholesterol है। दोस्तों ये जो बैड Cholesterol, जैसे अपन ने बात की बैड Cholesterol जैसे पाम ऑयल की हमने बात की, वहां से मिलता है, और भी बहुत सारी जो इसके सोर्सेज हैं वहां से अपने शरीर में ये उत्पन्न होता है। और जो गुड Cholesterol है ये अगर हमारे शरीर में ज़्यादा मात्रा में है तो इस बैड Cholesterol को वो वहां से फ्लश आउट करने का भी काम करता है, वो निकालने का काम करता है। लेकिन अगर ये नहीं निकलता है, ये डिपॉजिट होता जाता है और यही Heart Attack का सबसे बड़ा कारण बनता है। तो दोस्तों ये जो बैड Cholesterol है इसको हमें ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है।
और ये ख़त्म कैसे होगा, इसके लिए हमारे पास में बहुत सारी चीज़ें मैंने अभी डिस्कस की, वो सब चीज़ हम कर सकते हैं। और Gamma Oryzanol इसमें एक वंडर न्यूट्रिएंट्स की तरह काम कर रहा है, उसको आप बहुत ज़रूरी है उसका अपन इस्तेमाल करें। तो हार्ट के ऊपर अपन ने जो भी अभी तक चर्चा की, ये किस तरह से हार्ट काम करता है और किस तरह से हमें कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है जिसके कारण हमारी heart health सही रह सके। और अगर हमारी heart health सही रहेगी दोस्तों, क्योंकि ये ऑर्गन बहुत ही महत्वपूर्ण ऑर्गन है, हम कहते हैं ना हमने दिल दे दिया, तो दोस्तों ये जो दिल है बहुत ऐसी चीज़ है जिसका बहुत महत्वपूर्ण रोल है, तो इसको, इसका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। और बहुत अच्छा लगा आज हमने इन सारे पॉइंट्स के ऊपर डिस्कस किया। और अगर आपको इससे रिलेटेड और भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न आए तो आप ज़रूर इसमें पूछिए, हमारी कोशिश होगी उसको साधारण रूप से किस तरह से हम सामने आपको क्लियर कर सकते हैं। तो नमस्कार, आप लोगों ने मुझे इतना ध्यानपूर्वक सुना।